नमस्कार आप सभी को, बहुत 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 स्वागत है निफ्टी के सुपर हिट स्ट्रैटेजी में। हम लोग एक मुहिम स्टार्ट किए हैं मिशन आत्मनिर्भर, जिसके माध्यम से आप तक ऐसे सारे स्ट्रैटेजी पहुंचेंगे जो कि मार्केट में बहुत अच्छा काम करते हैं। हम लोग सबसे पहले मतलब लेके आए हैं निफ्टी और BankNifty के ऊपर। मतलब BankNifty तो मैं अगले हफ्ते स्ट्रैटेजी सिखाया था, स्ट्रैटेजी सिखाने के बाद ये पूरे हफ्ते मैं उसके ऊपर टेस्टिंग वीडियो लेके आया था। सारे टेस्टिंग में BankNifty खड़ा उतरा है विद अ हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी। पर हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी Share Market में ऐसा कुछ भी नहीं होता है, पर इसीलिए हम लोग उसको टेस्ट किए। टेस्ट करने के बाद हम लोग उसको एक नाइन्टी परसेंट का एक्यूरेसी दिए हैं। आप अगर वो वीडियो नहीं देखे तो उसका सारा पूरा playlist with the testings and all हम लोग इसके डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, ताकि आप वो पहले एक बार देख ले। तो BankNifty में जो आप जो ये वीडियो देख रहा है वो अगर BankNifty में ट्रेड करते होंगे तो उसमें एक पकड़ बन जाए आपका, ठीक है। तो चलिए हम लोग सबसे पहले हम लोग बोलते हैं, अभी हम लोग जो लेके आए थे बहुत डिमांडेड वीडियो था कि निफ्टी सर निफ्टी के ऊपर भी एक स्ट्रैटेजी वीडियो लेके आई है। तो हम लोग अभी लेके आए हैं निफ्टी के ऊपर। BankNifty हो गया, अभी है निफ्टी के ऊपर स्ट्रैटेजी लेके आए हैं। निफ्टी का जो ये स्ट्रैटेजी है ये कम से कम हम लोग फाइव मंथ तक टेस्ट किए हैं। फाइव मंथ तक जो हम लोग टेस्ट किए उसका एक्यूरेसी बहुत ही कमाल का है। तो इसीलिए आज हम लोग जो स्ट्रैटेजी बताएंगे उस स्ट्रैटेजी को अच्छा से देख लीजिएगा। देखने के बाद हम लोग इसके बाद वाले जो वीक है वो पूरा वीक हम लोग इस निफ्टी के स्ट्रैटेजी को टेस्ट करेंगे। देन आफ्टरवर्ड अगले फ्राइडे को हम लोग एक जस्टिफिकेशन रिपोर्ट लेके आएंगे, जिसके माध्यम से हम लोग आपको ये बता पाएंगे कि ये कितना दिन मार्केट में काम किया और कितना दिन काम नहीं किया और फाइव मंथ का एक्यूरेसी इसका कितना है। तो चलिए लेट नहीं करते, स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने के पहले आप लोगों से गुजारिश है, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को प्लीज़ इसको शेयर कीजिए, क्योंकि बहुत सारे लोग आते हैं मार्केट में, उनको कुछ आइडिया नहीं रहता है, स्ट्रैटेजी उनको पता नहीं रहता है और वो बहुत लॉस करके जाते हैं मार्केट से। तो प्लीज़ जैसे हम लोग ये मुहिम आपके लिए स्टार्ट किए हैं तो आप भी कम से कम सोच कोशिश कीजिए मैक्सिमम लोगों तक ये पहुँचे और मैक्सिमम लोग मार्केट का एक लाभ उठा सके। तो चलिए देर नहीं करते, स्टार्ट करते हैं। अभी जाते हैं हम लोग चार्ट पे, निफ्टी के चार्ट पे, देखते हैं ये स्ट्रैटेजी कैसे काम करता है। सबसे पहले आप लोगों को सिखा दूंगा मैं ये स्ट्रैटेजी कैसे काम करता है, इसका एजम्पशन क्या है, कौन-कौन सा टाइम आपको ट्रेड नहीं लेना है ये मैं बता दूंगा। उसके बाद आपको बताऊंगा कि एक हफ्ता दो हफ्ता में ये जो टेस्ट किया था मैं उसका क्या रिजल्ट था, ठीक है। उसके बाद आने का जो भी मतलब मंडे, स्टार्टिंग मंडे से लेके पूरा फ्राइडे तक हम लोग इसको टेस्ट करेंगे। उसके बाद आप लोगों से एक ही गुजारिश रहेगा, पेपर ट्रेडिंग कीजिए। मतलब आने वाला जो मंडे है ट्वेंटी ऑफ जून, उस टाइम से आप लोग प्लीज़ पेपर ट्रेडिंग कीजिए। इसके ऊपर कोई भी लाइव ट्रेड मत कीजिए, क्योंकि अभी टेस्ट होना बाकी है आप लोगों के सामने। टेस्ट हो जाने के बाद कम से कम लॉट से आपके जैसे भी पॉकेट साइज है उस पॉकेट साइज के हिसाब से आप ट्रेड लीजिए इसके ऊपर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अभी हम आ गए हैं चार्ट पे, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करना है मैं आपको पहले बता देता हूँ ये स्ट्रैटेजी काम कैसे करता है। देखिए सबसे पहले 9:15 से लेके 9:15 में फर्स्ट कैंडल क्रिएट होता है। पहले तो ये पाँच मिनट में यूज़ होता है, ये पाँच मिनट का स्ट्रैटेजी है। First five minute, second five minute, third five minute, ठीक है। क्या कीजिएगा, आपका काम क्या है, जैसे थर्ड फाइव मिनट खत्म होगा तो फर्स्ट ये तीनों का जो हाई होगा उसमें एक हॉरिजॉन्टल लाइन प्लॉट कीजिएगा, ये तीनों का जो लो है उसमें एक बॉटम में हॉरिजॉन्टल लाइन प्लॉट कीजिएगा, ठीक है। अभी आप लोग ये सेम स्ट्रैटेजी हम हम लोग BankNifty के ऊपर यूज़ किए हैं, पर BankNifty में कुछ एजम्पशन था जो यहाँ पे नहीं है, इसलिए ध्यान से सुनिए, ठीक है। ये करेंगे, उसके बाद यहाँ पे ये मत देखिएगा कि ये मदर कैंडल है उसके अंदर ये होगा तो इसमें हम लोग एंट्री नहीं लेंगे। निफ्टी में यहाँ पे भी एंट्री लेंगे हम लोग, ठीक है। अभी देखिए, सबसे पहले ये हुआ, ये है फर्स्ट, फर्स्ट चीज क्या है, first candle, second candle and third candle. इसका जो हाई होगा, लो होगा, उस, उसके ऊपर हॉरिजॉन्टल लाइन प्लॉट कर देंगे। सोचिए मार्केट ऊपर में क्लोजिंग दे रहा, थर्ड के बाद जो फोर्थ कैंडल है वो मार्केट के ये जो हाई है, हाई को तोड़ के ऊपर में अगर क्लोजिंग दे रहा, जैसे क्लोजिंग दे रहा आप क्या करेंगे, उसमें कॉल ऑप्शन बाई करेंगे, एट द मनी का कॉल ऑप्शन बाई करेंगे या फिर इन द मनी का कॉल ऑप्शन बाई कर लेंगे, ठीक है। बाई करने के बाद यहाँ पे सोचिए बाई किया, सेम इसका रिवर्सल क्या होगा, जैसे ये लोअर बैंड तोड़ेगा तो हम लोग एक पुट ऑप्शन बाई कर लेंगे, ठीक है। अब एक बात ध्यान से सुन लीजिए, पूरा यूट्यूब में कोई नहीं बताएगा आपको। ये लेने के बाद आपका स्टॉप लॉस कौन सा होगा, सोचिए नीचे वाला बैंड तोड़ रहा तो अब सेकंड और थर्ड कैंडल का जो हाई रहेगा, फर्स्ट कैंडल नहीं, सेकंड और थर्ड कैंडल का जो हाई रहेगा वो आपका स्टॉप लॉस बन जाएगा। इसका रिवर्सल अगर सोचिए ऊपर में जा रहा है, ऊपर से ब्रेकआउट दे रहा है, ये लाइन को ऊपर से ब्रेकआउट दे रहा है, तो आपका क्या होगा, सेकंड और थर्ड कैंडल का जो लो रहेगा, मैक्सिमम जो लो रहेगा वो आपका स्टॉप लॉस हो जाएगा। आया बात समझ में? ये है मेन चीज। तो हम लोग पहला चीज ये देख लिए कैसे प्लॉट वगैरह करते हैं। तीसरा चीज आपको मैं बता रहा हूं, सबसे पहला जो टारगेट है, सबसे पहला टारगेट आप करेंगे 35 पॉइंट टू 40 पॉइंट। ये रहा हम लोग का सबसे पहला टारगेट, 35 टू 40 पॉइंट्स के बीच में आपको निकलना है मार्केट से, ठीक है। और सोचिए आप दो लॉट लिए हैं तो पहला लॉट 35 टू 40 में आपको बुक करना है, देन आफ्टरवर्ड आपको जो भी लॉट आपके पास है वो आपको उसको ट्रेल करना स्टार्ट कर देना है, ठीक है। आया बात समझ में? तीन चीज हमेशा याद रखिएगा, ठीक है। तो इसको मैं ये स्ट्रैटेजी, निफ्टी स्ट्रैटेजी को मैं टेस्ट किया था, तो वो मैं उस चार्ट में लेके जाता हूँ, वहां पे देखता हूँ इसका रेशियो क्या है। चलिए यहाँ पे आ गए, यहाँ पे मैं टेस्ट करके सब कुछ अच्छा से बना के रखा था ताकि आपका मतलब क्रूशियल टाइम में मतलब बर्बाद ना कर पाऊँ। हाँ देखिए, मैं क्या बोला था, निफ्टी 50 के ऊपर कीजिएगा, ठीक है, स्पॉट चार्ट के ऊपर, ठीक है, फ्यूचर चार्ट के ऊपर नहीं करना है। देखिए first candle, second candle, third candle, इसके ऊपर मैं एक हॉरिजॉन्टल लाइन प्लॉट कीजिएगा। मैं एक बॉक्स बनाया हूँ, मैं हॉरिजॉन्टल लाइन प्लॉट करके दिखाता हूँ ऑल्ट और एच के माध्यम से, और सेकंड में इसके बॉटम में सेम ऑल्ट प्लस एच के माध्यम से एक मैं हॉरिजॉन्टल लाइन प्लॉट करूंगा, ठीक है। अब सोचिए ये जो कैंडल है ये ब्रेकआउट दे रहा है, ठीक है, ये जो ब्रेकआउट दे रहा है इसके ऊपर में जैसे ये क्लोज हो रहा है, ब्रेकआउट तो दे दिया, ये जैसे क्लोज हो रहा है, क्लोज सोचिए ये जो क्लोज होने के बाद जो 10 सेकंड बचा रहता है ना, 10 सेकंड 5 सेकंड के अंदर में आपको ट्रेड लेना है, ठीक है। आप सोचिए इसके अंदर ट्रेड लिए, देखिए ये आपको 30 पॉइंट दे सकता है कि नहीं दे सकता है, आपको ये 45 पॉइंट दिया है, ठीक है, 45 पॉइंट दिया है। तो इसीलिए मैं हमेशा बोल रहा हूँ जो ये thirty, thirty, thirty five to forty point मैं बोला हूँ ना, ये मैं 5 मंथ तक टेस्ट किया हूँ, 5 मंथ तक इसको ब्रेक ही नहीं कर पाया मार्केट, ठीक है। तो पहले हम लोग क्या करेंगे, पहला लॉट हम लोग बुक कर लेंगे 35 टू 40 पॉइंट्स के बीच में, ठीक है। उसके बाद ट्रेल करना स्टार्ट कर देंगे। अब देखिए, हाँ ये रहा सेकेंड प्रीवियस डेज का first candle, second candle, third candle. Close कहाँ पे हो रहा, क्लोज कहाँ पे हो रहा, देखिए ये जो कैंडल है जो कि आपका 940 का है, ये क्लोजिंग दिया है बिलो, ठीक है। क्लोजिंग देते स-, मतलब क्लोजिंग देने का मतलब 5 सेकंड जो बचा रहेगा उसी में हम लोग ट्रेड ले लेंगे, ठीक है। और हम लोग का पहला टारगेट कितना रहेगा, वेरी गुड, 30 पॉइंट। तो देखिए हम लोग को 35 टू 40 पॉइंट यहाँ पे बुक कर लिया, उसके बाद हम लोग ट्रेलिंग स्टॉप लॉस करना स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। तो हम लोग देखेंगे, ये आप समझ गए। अब मैं देखूं, ये देखिए ये पहला दिन काम किया, दूसरा दिन काम किया, नो ट्रेड। हम लोग ट्रेड कब नहीं लेंगे, देखिए इस दिन हम लोग का कोई ट्रेड हुआ ही नहीं, क्योंकि first candle, second candle, third candle जो हुआ है उसके नीचे ब्रेकआउट ही नहीं दिया आपका, हम्म, ये जो है ये ब्रेकआउट ही नहीं दिया, तो हम लोग यहाँ पे ट्रेड नहीं लेंगे, ठीक है। तो देखिए ना प्रॉफिट हुआ ना लॉस हुआ। फिर हम लोग जो थर्ड डे देखेंगे वहां पे प्रॉफिट हुआ, वहां पे प्रॉफिट हुआ। ये प्रॉफिट होने के बाद एक बहुत बड़ा नंबर दिया, मैं नंबर को मेंशन नहीं करना चाहता हूं क्योंकि मैं अगर नंबर को मेंशन किया 60 पॉइंट दे दिया, 120 पॉइंट दे दिया, 140 पॉइंट दे दिया, तो ये कुछ कभी ना, मतलब जो मैं मंडे से बोल रहा हूँ ना, आप पेपर ट्रेडिंग करेंगे, आप करेंगे, आप सोचेंगे कि कैसे करके पैसा बनाना है, मैं ज़्यादा से ज़्यादा लॉट लूंगा, क्योंकि सर तो बता दिए कि ये स्ट्रैटेजी काम करता है मार्केट में, और सर ये भी बता दिए कि 100 पॉइंट मिलता है, 120 पॉइंट मिलता है, 150 पॉइंट मिलता है। नहीं, ऐसा नहीं करना। अगर ट्रेडिंग में याद रखिए ये बात, अगर ट्रेडिंग में आपको प्रॉफिटेबल Trader बनना है तो आपको डिसिप्लिन मेंटेन करना ज़रूरी, बहुत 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 ज़्यादा ज़रूरी है। आपको डिसिप्लिन मेंटेन ही करना पड़ेगा, अदरवाइज आप नहीं कर पाओगे प्रॉफिट, ठीक है। तो मंडे से, इसीलिए मैं, अ, थम्स अप दिया हूँ, इस मैं या इस वीडियो में वो नहीं बताया हूँ कि 100 पॉइंट मिलेगा, 200 पॉइंट मिलेगा। आप अगर देखेंगे तो ईजिली 90 पॉइंट, 95 पॉइंट, 100 पॉइंट, 120 पॉइंट, 140 पॉइंट ऐसा मिलता है स्ट्रैटेजी पे, पर ऐसा आपको करना नहीं है। 35 टू 40 पॉइंट में सबसे पहले आपको बुक करना है, मतलब करना है फर्स्ट लॉट। उसके बाद मतलब कोई भी क्वांटिटी आप 10 लॉट लिए तो 5 लॉट बुक कर देंगे। उसके बाद 5 लॉट में आप रिस्क लीजिए, आपका जो भी स्ट्रैटेजी है उसके ऊपर आप रिस्क लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो देखेंगे तीसरा दिन भी हम लोग का ये काम किया, चौथा दिन भी काम किया, पांचवा दिन भी काम किया, छठा दिन भी क्या आदमी सेवन डेज भी काम किया, 8 डेज में आके स्टॉप लॉस लगा। जो बात है सही है। देखिए ये वीडियो हुआ है, ये जैसे नीचे ब्रेकआउट दिया हम लोग यहाँ पे ट्रेड लिए और क्लोजिंग जैसे हो रहा था हम लोग यहाँ पे पुट ऑप्शन बाई किए और समथिंग अराउंड 21 पॉइंट गया, 35 पॉइंट नहीं गया, तो हम लोग को कहीं ना कहीं एक लॉस का शिकार होना पड़ा। तो ठीक है, हम लोग यही है डिसिप्लिन। अगर 7 दिन प्रॉफिट कर रहे हैं तो एक दिन लॉस होता है तो कोई बड़ा बात नहीं है, ठीक है। देखेंगे नौवां दिन जो था वो उस दिन भी हम लोग को प्रॉफिट हुआ। तो मैं अगर चार्ट को छोटा करके आपको दिखा दूं तो कम से कम हम लोग देखेंगे हम लोग का प्रॉफिट अगर काउंट करते हैं तो first, second, third, fourth, fifth, six, seventh, eighth and ninth, ninth, नौ दिन, दस दिन हम लोग ट्रेड लिए, उसमें से एक दिन हम लोग को स्टॉप लॉस का शिकार होना पड़ा है। तो चलिए कोई बात नहीं, और एक दिन हम लोग ट्रेड नहीं किए, ठीक है। तो हम लोग अभी ये देखेंगे मंडे से लेके फ्राइडे तक हम लोग इसको लाइव मार्केट में टेस्ट करेंगे। एवरी इवनिंग आप लोगों को एक वीडियो आएगा कि कितना thirty point, thirty five to forty point मिला कि नहीं मिला, क्या है नहीं है, हम लोग इसको जज करेंगे। जज करने के बाद फ्राइडे को एक जस्टिफिकेशन रिपोर्ट निकालेंगे, क्योंकि क्या होता है ना, मंडे टू फ्राइडे अगर हम लोग टेस्ट करेंगे तो आप भी कुछ ना कुछ सीखेंगे इसके ऊपर, मार्केट क्या बता रहा है क्या नहीं बता रहा। ऐसे कुछ अगर आ जाता अ सर्टेन सिचुएशन तो उस टाइम ये स्ट्रैटेजी कैसे प्ले करता है तो हम लोग वो देख लेंगे। उसके बाद नेक्स्ट मंडे से आप लोग ट्रेड कर सकते हैं पर विद अ लिटिल क्वांटिटी, ठीक है। तो चलिए, अगर आपको ये मुहिम बहुत अच्छा लग रहा है, अच्छा लग रहा है एक नया स्ट्रैटेजी सीखने में, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक दीजिए। मैं चाहता हूँ मिनिमम 60 टू 70 लाइक मिले इस वीडियो को, और प्लीज़ शेयर कीजिए। आप अगर लाइक नहीं भी देते तो मुझे कोई दिक्कत नहीं है, पर शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसको देखें, इस वीडियो को, वो कुछ सीखे, ठीक है। तो ये, ये और अगर पहली बार अगर चैनल को देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को हिट कर दीजिए, क्योंकि जब भी हम लोग वीडियो लेके आते हैं ना तो आप तक जल्दी से जल्दी पहुंचे और वो आप जल्दी से जल्दी देख लें, ठीक है। तो चलिए, शुभरात्रि, हैप्पी वीकेंड, फिर मिलते हैं मंडे इवनिंग को एक टेस्टिंग के साथ, ठीक है। तो चलिए, bye bye.
Investment in securities market are subject to market risk. Read all the related documents carefully before investing.